राधे राधे कृष्णा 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 जैलडू कोपाल की जैवाल कोपाल की आप सबी भक्तों का हमारे चैनल पर स्वागत है फ्रेंट्स आज की वीडियो में आप जानेंगे सावन के सोमार का उद्यापन कैसे करेंगे तो फ्रेंस क्या दान करें क्योंकि सावन माुमा से बहुत पवितर पावन महिना है और इस महिने में दान पुन का भी विशेष महतु होता है जो लोग सावन के सोमार के वर्थ रखे हैं तो वो कैसे दान करें जिन्नों ने मीठे सोमार के वर्थ किये हैं, तो वो मीठा खाना, मीठा भुजन दान करें, मंदिर में पंडित को दे सकते हैं आप और किसी ज़रूरत मंद को भी आप दे सकते हैं, लेकिन अगर आपने अनखाया है, तो अनका आप बना हूआ खाना हो या आप सूका भी मीठा दान जरूर करें, जैसे आठा, चीनी, चावल इस तरह से आप मंदिर में दान देए और जिन्हों ने फलहर करके वर्त रखा है तो वो जैसे फल या कुट्टो का बना हुआ खाना मंदिर में दान करें या किसी भी ज़रूरत मन को दान जरूर करें इस तरह से होता है अध्यापन और जिनों लोगों ने नमक का इस समय नमक खाकर वर्थ किये हैं तो वो नमक का बना हुआ भोजन भी मंदिर में दान दे सकते हैं या वो सूखा भोजन भी आप जैसे आटा, चावल, डाल, चीनी, नमक इस तरह से आप सूखा भोजन भी निकाल कर दान कर सकते हैं भोजन का सूखा समान आप दान दे सकते हैं इस तरह से भी आप दान करें लेकिन जब आप दान करते हैं तभी आपके वर्थ मानने होते हैं औ और कल लाश्ट सोमार है सावन मास का, तो इस जिनोंने जिनका वर्थ पहले छूटी गया हो, ना किसी कारण नहीं है पाए है कोई एक वर्थ, तो वो कल जरूर वर्थ करें, और उध्यापन करके भी अपना वर्थ पूरा करना है, सावन मास में भगवान शीव की तीन बार करें, आपके आसपास मंदिर है, और अगर आपके घर में शीवलिंग है, तो आप अपने घर पर ही तीन बार भगवान शीव की शीवलिंग पर जल अभिशे करें, बेल पत्र चड़ाएं, अगर आपके आसपास में बेल पत्र का वरक्ष है, तो आप पत्ते तोड़कर पहल चीज़े अरपित करें तो friends रूद रभीशेक भी क्या जाता है कच्चे दूद से दही से शहद शे घी से और गन्य की रसे भी रूद रभीशेक क्या जाता है इस तरह से आप रूद रभीशेक भी कर सकते हैं कल आखरी सोमार है सावन का तो भगवान शीव को भूले नात को कै इस तरह से पूझा करें भगवान परसन होते हैं भांग दहतूर और यह सब जीजे आप भगवान पर अरपित करें tap तो भगवान परसन होते हैं क्योंकि rhन को इस सब चीजे अबहुत हैं बेल पत्र इस तरह से आप सावन सो मार क्या वर्तों का अध्यापन करें जिन्हों ने वो लोग जब उनके वैश्यआ पूरे वड़े सावन के ज़िए हैं नियम से तो पूर्ड निमा को अपना अध्यापन कुरेंग लूड़ेंगे अध्यापन करेंगे महिने का अगस्त कर पूरें और जिस तरह से अपने जो भी मीठे वर्थ किये हैं नमक्य, फलहर किये हैं वैसे ही आपको दान करना है। दक्षिना रखकर आप दान करते हैं, वही दान लगता है, आप मंदिर में दे सकते हैं, किसी जरूरत मन को दे सकते हैं, अपने समारत अनुसार आप को दान पुन जरूर करें, क्योंकि सावन मास में दान पुन करने का भी इसे समयतु होता है, और परभू महादेव को परसन कर अपनी समस्त्मनों कामनाओं को पूरा करें और भगवान का अश्रवाद पराप्ति को सिंगार का समान जरूर अरपित करें लाश्ट सोमार है सावन मास का आखरी सोमार है तो सावन के चारो वर्तों का उध्यापन होगा कल आपने जिस तरह से वर्त रखा है मीठा नमकीन या फलहार का वही सभी चीज़े आपको दान करनी है और भगवान शीव का अच्छे से कल बहुत ही अच्छे से भगवान शीव और मापारवती का पूजन करना है शीव लिंग पर बड़े मन और भाव से जो चीज़े वीडियो में बताई है अरपित करें और धूप दीप पर दान देते हैं इस तरह से आपका उद्यापन हो जाएगा सवन के सोंमार का इस तरह करें आप अपने talks उद्यापन शाना राधरादी करिशनक्रिश्ण करिशनक्रिश्ड जयलड़ गौपाल की जेपाल को पाल की